अगर आप मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हो तो लाल सब्सक्राइब का प्रटन दबाकर अभी मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को क्लिक करना ना भूले अगर आप ऐसे नहीं करोगे तो आपको मेरे रोज के वीडियो नहीं मिलेंगे चले शुरू करते हैं ये वीडियो कॉमेक्स और एमसे एक दोनों को कवर करेगा इसलिए तास तक देखते रहे है अभी ये चांदी का चार्ट है आप देख सकते हो 14 चांदी चल रही है कल हमने देखा चांदी पंदा साथ 14 साथ से नीचे गई लेकिन मार्केट कुछ भी सस्टेन नहीं कर रहा है ये देखो के आप तो 3-4-4-5 पांक पार सेंट्स के केंडल बने हुए है इनफाक्ट गोल्ड थोड़ा नीचे गया था लेकिन चांदी आल्मोस्ट अभी वही पर फिर्म है इसलिए र्यादा को जब भी मोमेंट नहीं है मुस्ट पॉबली ऐसा है कि आज शाम को जो मेजर डेटा है मार्केट उसका बेट कर रहे है इसलिए थोड़ा सा मार्केट में ट्रेंड फ्लाट है चली चेक करते हैं आज के सपोर्ट और अरुसर्ट चांदी के आज का सिल्वर का सपोर्ट रहेगा 14.48 का रजिस्टेंट रहेगा 14.82 का 14.48 एक बहुत ही मेजर सपोर्ट है अगर इसके नीचे मार्केट निकला तो 14.20 और 14.00 डॉलर भी जा सकता है 14.82 एक रजिस्टेंट जरू है लेकिन इतना कोई मेजर रजिस्टेंट नहीं है इसके उपर मैं आपको बोलू के पोजिशनल बाइंग करो 14.20 के ओपर नीचे निकला तो मार्केट पॉस्टेब हो सकती है पंदर डॉलर तक जा सकती है बड़ थोड़ा कॉशिस रहेगा क्योंकि आज डेटा भी है और मार्केट में इतना अपुल जान नहीं लगा नजर आ रही है मेजर ट्रेंड जो क्लेर होगा वो शाम को छे बजी के बाद होगा जब यूस का डाटा आ जाएगा चली अब गोल्ड को देख लेते हैं यह एक गोल्ड का चार्ट कल नियाद नहीं 66 डॉलर तक गया था मैंने आपको याद हो तो 66-65 के आसपास काई सपोर्ट दिया था वो सपोर्ट उसने नहीं तोड़ा कल भी और अभी 62 डॉलर चल रहा है अल्मोस्ट 6-6 डॉलर उपर चल रहा है इसने बाउंस टिया आए अभी बट अभी भी अटक गया है तो ध्यार दखेगा सपोर्ट और रिजिस्टंस स्ट्रिक्ली आप फॉलो करें चली गोल्ड का सपोर्ट आर रिजिस्टंस देख लेते हैं गोल्ड काज का सपोर्ट हो जाएगा 1260 डॉलर वो ही जो मैंने कल आपको दिया था रिजिस्टंस है 1282 डॉलर दोनों सपोर्ट रिजिस्टंस बहुत ही क्रूशल है श्यासाट डॉलर से निचे निकला मार्केट तो फ्रेश सेलिंग आसे थी है 1260 और 1250 तक 1282 से उपर निकला और सस्टेन किया मार्केट तो 1290 और नियान में भी जा सकता है बड़ ध्यान दखिएगा कि छेवरी देटा है शाम को इंडियन टाइमिंग के अकॉर्णिग आपको अगर सेलिंग या बाइंग में है तो छेवरी से पहले निकलने की कोशिश कीजिएगा चली क्रूड ओल को देख लेते हैं फिर एंजी एक्स के रबल देखे हैं यह आ गया क्रूड ओल का चार्ट कल इसने यहां से टपक ना शुरू किया तो यहां तक टपक गया है लिटरली टपक गया कोई भी इसने मौकव ने दिया बायर्स को निकल लेगा और सेलिंग ही होती रही है अभी भी एक सट तरे सट चल रहा है चली इसका सपोर्ट और रजिस्टिंट देख रहेते हैं फटा फट करूड ओल का सपोर्ट है जान रखेगा शाट असी से नीचे साट डॉलर और और उनुसर डॉलर जा सकता है अगर मार्केट उपर नीचे निकला तो तरे सट और चॉनसर डॉलर वापस जा सकता है अच्छी रिकवरी आ सकती है प्रूड ओल में अभी फिलाइट रहें ट्रेंट टु वीक है बट यहा जाए तो डिफ में बाइंग करने की कोशिश करें इसके नीचे का स्टॉप लॉक जालके चलिए अब mcx की लेवल से एक लेते हैं mcx में गोल्ड शिल्वर अभी भी माइनस में चल रहे है में रीजन यहा है कि आज यूस्ड आइनर वापस से नीचे कुला है दो तिन निन से मार्केट गोल्ड शिल्वर का mcx में यूस्ड आइनर के अकॉर्डिंग ही चल रहा है अगर आज भी पंदरा सेंड डाउन है पंदरा पैसे डाउन है जिसकी वैसे वीकमेस आ रहे है आ रही है गोल्ड शिल्वर में चलिए पहले कॉपर के लगुस देखते mcx में कॉपर का सपोर्ट है 428,20 परसे का रजिस्टंस है 430,40 इसका ट्रेंड वीक है अब अब यहां पर काफी अलड़ी मन्दी आ चुकी है तो मैं आपका अडवाईग निकरूगा सेलिंग करने का चलिए खुरूड ओयल का रजिस्टंस है आज का 63,25 का सपोर्ट इसका है 82,42 का क्या न कहते हैं इन निवे से 42,40 का 42,44 का सॉरी फो राट गोल्ड का रजिस्टंस है 31,470 सपोर्ट है 31,160 का सिल्वर का रजिस्टंस है आज का 36,730 सपोर्ट है आज का 35,910 का चलिए सपोर्ट होगा है पांच बजे वापस से मैं जब आईनार बंद हो जाएका तो एक वीडियो लड़ा डालूगा वोसे फैम्सी एक्स के लेबल्स होंगे और अगर आपको मेरी सर्विस लेनी हो तो म मेरा WhatsApp नमर मैंने description में दे रखा है आप मुझे WhatsApp कर सकते हो अगर आपको कोई trade art का हुआ है तो आप मुझे निचे comment करके बताइए मैं आपको जरूर अपलाई करूगा और अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो या अगर आप किससे help होई हो तो एक like जरूर करें चलिए श